काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं और ये प्रॉब्लम काफ़ी बड़ी है। जैसे कुछ एग्जांपल मैं दूं तो परफ्यूमिंग सही तरीके से ना हो पाना, जो परफ्यूम आप यूज़ करते हैं उसका फ्रेगनेंस लास्टिंग ना हो पाना, मार्केट से काफ़ी सारे रिजेक्शंस मिलते हैं, कस्टमर बोलता है कि आपकी अगरबत्तियों में अच्छी तरीके से खुशबू ही नहीं आ रही है। तो ऐसे तमाम सारे क्वेश्चंस होते हैं जिसमें काफ़ी सारे कंफ्यूजन बना रहता है कि क्या हमारे रॉ अगरबत्ती में कोई प्रॉब्लम है, या फिर जो हम परफ्यूम खरीदते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर जो हम डीपी ऑयल यूज़ करते हैं उसमें कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। सो, आज के इस वीडियो में कुछ इसी तरीके के टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे और इस प्रॉब्लम को जो है समझने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअल में जो हमारी प्रॉब्लम है वो कहाँ से शुरुआत होती है। तो आज के इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए और क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसको हमें ध्यान में रखकर काम करना होता है एक अच्छी क्वालिटीज़ को देने के लिए। तो Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। और आज के इस वीडियो में कुछ ऐसी टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में काफ़ी सारे लोगों ने क्वेश्चंस भी किए, काफ़ी सारे लोगों के कॉल भी आए हुए थे और एक मेरे को काफ़ी बड़ी ये समस्या लगी जिसके बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे, और वो है हमारी अगरबत्तियों की क्वालिटी को लेकर। बेसिकली कुछ कुछ चीज़ें जो है हम समझने की कोशिश करते हैं और सबसे पहले चीज़ जो होती है वो होती है हमारी रॉ मटेरियल्स। रॉ मटेरियल्स में हम क्या क्या चीज़ें यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारा होता है चारकोल। आज हम Black अगरबत्ती से रिलेटेड ही बात करेंगे क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे लोग, छोटे लोग, बड़े लोग, मतलब जो अपना स्टार्टिंग काम कर रहे हैं या फिर कर रहे हैं, तो बेसिकली सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला जो है वो है Black अगरबत्ती। तो ये टॉपिक हमारा Black अगरबत्ती के अंदर ही होगा। तो Black अगरबत्ती में सबसे बड़ी चीज़ जो इंग्रेडिएंट्स यूज होती है प्रीमिक्स पाउडर बनाने के लिए, जो रॉ मटेरियल्स होते हैं उसमें बेसिक चीज़ चारकोल होता है हमारा, उसके बाद हमारा होता है सॉडस्ट, और उसके बाद जो है हम इसमें गम पाउडर यूज करते हैं ताकि हमारे अगरबत्तियों में जो है बॉन्डिंग बनी रहे। और कभी कभी हम लोग एक एक्स्ट्रा क्वालिटीज के लिए कूपम पाउडर का भी यूज कर लेते हैं। तो ऐसे देखा जाए तो तीन चार इंग्रेडिएंट्स जो है मिलके हमारी रॉ मटेरियल्स तैयार होती है, प्रीमिक्स पाउडर जिसे हम बोलते हैं, जिसे हमारी रॉ अगरबत्ती बनती है। तो पहला प्रोसेस ये हो जाता है। दूसरा हमारा हो जाता है अगरबत्तियों बनने के बाद हम परफ्यूम चूज करते हैं। परफ्यूम आप जिस भी कैटेगरी का लेते हो, चाहे एक महंगा परफ्यूम यूज करते हो, चाहे एक मिड रेंज का परफ्यूम यूज करते हो, या फिर सस्ता परफ्यूम यूज करते हो। उसके बाद जो हमारा होता है डीईपी ऑयल, जिसे हम परफ्यूम के साथ सॉल्वेंट करके उसे डीप कर देते हैं। उसके बाद जो है हमें एक्यूरेट रिजल्ट नहीं मिल पाता, जिसमें काफी सारे पैसे आपके लग जाते हैं और काफी जो है इन्वेस्टमेंट आप कर लेते हो। उसके बाद हमें मार्केट से क्या है रिजेक्शन मिलना चालू हो जाता है कि अगरबत्तियों में क्वालिटीज नहीं है, खुशबू अच्छे तरीके से नहीं फैल पा रही है और लॉन्ग टाइम जो है हमारी अगरबत्ती खुशबू नहीं दे पा रही है। तो ये सबसे बड़ा इशू होता है। तो सबसे पहले जो चीजें हैं वो समझते हैं। बेसिकली जो अगरबत्तियों में परफ्यूमिंग अच्छे तरीके से ना आने की समस्या वो होती है हमारे रॉ मटेरियल से। रॉ मटेरियल जैसे कि अभी मैं बात किया हूं तो उसमें हमारा होता है चारकोल, सॉडस्ट, गमिंग कैपेसिटी के लिए हम जोस या जिगट यूज करते हैं, उसके बाद हम यूज कर लेते हैं कूपम पाउडर। तो तीन चार इंग्रेडिएंट्स होती हैं। अब एक चीज आप समझिए, अगर हमारा बेस ही खराब हो, मतलब हमारे बेस में कोई इशू हो, चाहे चारकोल में इशू हो सकता है, चाहे सॉडस्ट में यूज इशू हो सकता है, या फिर गमिंग पाउडर में इशू इशू हो सकता है। तो अगर इन तीन चार चीजों में भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो चीजें जो है आगे आपको क्वालिटीज नहीं देंगी। इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि जो परफ्यूम्स उसके ऊपर लगने वाले हैं, अपने तो कोई भी मटेरियल लेके रॉ अगरबत्ती बना लेते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी चीज़ होती है वह परफ्यूम। परफ्यूम उसके ऊपर एब्जॉर्ब करती है और सोखती है। अगर मटेरियल्स ही सही नहीं है तो परफ्यूम अपना रिजल्ट कहाँ से दिखाएगी। और ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है क्योंकि परफ्यूम जो होता है काफ़ी कॉस्टली होता है और परफ्यूम हम एक बार अगरबत्ती में डिप करने के बाद उसे निकाल नहीं सकते। जो इन्वेस्टमेंट हमारा होता है वो पूरी की पूरी अगरबत्तियों में लग जाती है। तो अगर इसके बाद भी क्वालिटीज़ नहीं आ पाती तो सीधा सीधा हमारा लॉस हो जाता है। और दूसरी जो चीज़ है वो है परफ्यूम के ऊपर, परफ्यूम और डीपी ऑयल, इसमें भी कुछ कमियां हो सकती हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है हमारे रॉ मटेरियल्स में। अगर रॉ मटेरियल्स आपका अच्छा हो, रॉ अगरबत्ती अगर आप बनाते हो या फिर खरीदते हो तो उसमें कुछ क्वालिटीज अगर हो तो वो परफ्यूम डेफिनेटली आपका रिजल्ट जरूर देगी। चाहे आप महंगा परफ्यूम यूज कर रहे हो तो महंगे के हिसाब से उसकी बूस्टिंग अच्छी होगी, अगर आप थोड़ा सा मीडियम परफ्यूम यूज कर रहे हो तो उसकी बूस्टिंग थोड़ी सी कम होगी, लेकिन वो अपनी क्वालिटी बरकरार रखेगी। तो इसी बीच जो है मैं अपने तरीके से जो मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ रॉ मटेरियल्स और रॉ अगरबत्ती, जिसके बारे में कुछ चीजें मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि सामने आप दो अगरबत्ती देख पा रहे होंगे, एक है हमारा नौ इंच पे और दूसरी है हमारी आठ इंच पे। और जो बेसिक मटेरियल जो मैं यूज करता हूं उसके बारे में आपको मैं बताने की कोशिश करता हूं। जैसे कि जो हमारा चारकोल होता है वो हंड्रेड परसेंट क्वालिटी जो चारकोल होती है वो हम यूज करते हैं, जो प्योर वुड से जली हुई चारकोल होती है। और जो है दूसरी चीज होती है हमारी सॉडस्ट, जिसे हम वुड पाउडर बोलते हैं, तो वो भी हम हंड्रेड परसेंट प्योर क्वालिटी का यूज करते हैं, जिसमें से साल सौगौन और बबूल जैसे पेड़ों की वुड होती है। और तीसरी चीज होती है हमारी जोस पाउडर, जिसमें हम थर्टी सिक्स कप का जोस पाउडर यूज करते हैं, जो कि इन फ्यूचर आप लॉन्ग टाइम तक अगर स्टिक्स रखते हो तो उसमें बॉन्डिंग निकलने की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो अभी आप देख पा रहे होंगे कि किस तरीके से क्वालिटीज में हमारी रॉ अगरबत्ती है। तो सबसे पहले जो चीजें हैं वो मैं बताने की कोशिश करता हूँ। सो जो रॉ अगरबत्ती होती है उसमें सबसे पहली चीज होती है काउंटिंग। अगर काउंटिंग सही ना हो तो सीधा सीधा आपका उसमें नुकसान जाता है। और जो हमारी रॉ अगरबत्ती है उसमें आपको हजार प्लस की काउंटिंग मिलेगी। और दूसरी चीज जो होती है वो है हमारा डिपिंग रेशियो। डिपिंग रेशियो भी काफी ज्यादा मायने रखता है, क्योंकि अगर एक परफ्यूम जो कि मिनिमम रेशियो पे ना सोखे, अगरबत्ती मिनिमम रेशियो पे परफ्यूम ना सोखे तो आपके लिए वो नुकसान हो सकता है। तो इसमें जो एक्यूरेट जो क्षमता होती है परफ्यूम सोखने की वो है पच्चीस से लेकर तीस परसेंट तक। और ये परफेक्ट जो है डिपिंग रेशियो आपको देखने को मिलेगा, जो कि एक परफ्यूमिंग को अच्छी क्वालिटी देने के लिए परफेक्ट है। और उसके साथ साथ आप देखे होंगे तो बाकी सारी और अगरबत्तियों में या तो परफ्यूम डिपिंग रेशियो काफी ज्यादा कम होगी या तो थर्टी परसेंट से वो काफी ज्यादा हो जाएंगी। तो इसमें दोनों तरफ से नुकसान हो जाता है। अगर कम हो तो परफ्यूम अपना एक्यूरेट रिजल्ट नहीं दिखा, दिखा पाएगा, और अगर ज्यादा हो तो परफ्यूम ज्यादा अगर डिपिंग रेशियो चली जाएगी तो सीधा सीधा आपका नुकसान जाएगा, क्योंकि परफ्यूम काफी कॉस्टली हो जाता है, क्योंकि परफ्यूम सोखने के बाद वो तो रिटर्न नहीं आने वाला है। तो डिपिंग रेशियो आपको परफेक्ट मिलेगी। तीसरी चीज होती है बर्निंग का इशू। इस अगरबत्ती में जो हम बनाते हैं तो एक हंड्रेड परसेंट क्वालिटी का चारकोल यूज करते हैं, जिसकी वजह से आपको किसी भी तरह से बर्निंग का इशू देखने को नहीं मिलेगा। हंड्रेड परसेंट जो है जलने में क्षमता रखती है रॉ अगरबत्ती।
और उसके बाद जो अगला चीज़ हम समझते हैं तो वो है बॉन्डिंग का इशू होता है। कभी कभी आप देखे होंगे तो जहां भी आप खरीदते होंगे या फिर बनाते होंगे तो बॉन्डिंग का काफ़ी ज़्यादा इशू हो जाता है, तो वो इशू आपको देखने को नहीं मिलेगा। कभी कभी ऐसा मैं देखा हूं कि पैकेट में रखे रखे ही जो स्टिक्स जो है निकलने, चारकोल की जो लेप लगी होती है वो भी निकलना चालू हो जाती है। तो इस तरीके का कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। और उसी तरीके से जो है 9 इंच की भी चीज़ें सेम होती है, लगभग इसमें काउंटिंग का थोड़ा सा डिफरेंस होता है, बाकी जो चीज़ें हैं वो 100% वही है। सो ये है 9 इंच में, और ये दोनों चीज़ें आपको और ये सारी चीज़ें जो है हमारे पास से आपको अवेलेबल हो जाएगी। और एक जो क्वेश्चन होता है सबके मन में ये चीज़ें होती हैं कि क्या ये 100% क्वालिटीज़ में देगा कि नहीं। बोलने को तो सभी बोल देते हैं कि हमारे पास 100% क्वालिटीज़ में मिलेगी, इसकी गारंटी मैं लेता हूं क्योंकि इसमें मेरा 100% जो है रिसर्च है और काफ़ी दिनों से मैं रॉ अगरबत्ती के ऊपर काम कर रहा हूँ। सो इसकी गारंटी मैं लेता हूँ कि आपको 100% क्वालिटीज़ में प्रोडक्ट आपको मिलेगा। और जो है दूसरी चीज़ होती है पैकेजिंग को लेकर, तो एक अच्छा कार्टून हम यूज़ करते हैं जिससे कि आपको ट्रांसपोर्टेशन पे या फिर ऐसा कोई स्कैम की प्रॉब्लम्स नहीं होने वाली है। और तीसरी चीज़ जो होती है ट्रांसपोर्टेशन, और ट्रांसपोर्टेशन जो है अफोर्डेबल प्राइस में ऑल ओवर इंडिया पे हमारे पास से अवेलेबल हो जाएगी। आप भारत के किसी भी जगह से हैं तो आप हमें ऑर्डर कर सकते हैं और सेफली आपके तक जो है प्रोडक्ट पहुंचा दिया जाएगा। और इसके बाद भी अगर आपको कुछ डाउट है तो आप हमें इंक्वायरीज कर सकते हैं, कॉल या फिर व्हाट्सअप कर सकते हैं। और उसके बाद जो है एक और चीज़ें जो होती हैं तो सबके मन में कुछ ना कुछ डाउट्स ज़रूर होता है कि क्या ये सही चीज़ें दे पाएगा या नहीं, क्योंकि उस टाइम या तो आप हमारे लिए नए होते हैं या फिर हम आपके लिए नए होते हैं, तो इसमें एक कंफ्यूजन बना होता है। तो इसके लिए आप निश्चिंत रहिए और चाहे तो आप ट्रायल बेस में आप सैंपल ऑर्डर भी कर सकते हैं, तो हम आपको सैंपल ऑर्डर जो है प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि आप चेकआउट कर पाओगे कि वाकई में जो चीज़ें हैं, जो प्रोडक्ट है वो सही है या नहीं। सो सैंपल ऑर्डर भी आप कर सकते हो। और जो है इसके बाद हमारे पास जो है Colour Agarbatti, मेटेलिक अगरबत्ती और धूप स्टिक और धूप कोन के ऊपर भी काफ़ी सारे काम चल रहे हैं। तो आगे किसी वीडियो में इसके बारे में ज़रूर जानकारी मैं दूंगा। और इसी के साथ उम्मीद ये रखूंगा कि ये वीडियोस आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी और हमारे channel को जो है सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।